To you by My11circle. Win first prize 1 crore and luxury car. Download now.
ipl 2023 के अपडेट लेकर मैं सना आपके सामने हाजिर हूं। बुधवार को आईपीएल में एक और ऐसा मैच देखने को मिला जहां मेजबान टीम को हार झेलनी पड़ी है। कोलकाता नाइट राइडर्स ने एक हाई स्कोरिंग गेम में virat kohli की RCB को मात दी। बैंगलोर की इस सीजन में ये चौथी हार है। इस मैच का हाल क्या रहा और अभी पॉइंट्स टेबल में क्या अपडेट है, जानिए इस वीडियो में। इस मैच में कोलकाता ने पहले बैटिंग की और 200 रनों का बड़ा स्कोर बनाया। अभी तक KKR पावर प्ले में बड़ा स्कोर नहीं बना पा रही थी, लेकिन यहां जेसन रॉय ने कमाल किया और सिर्फ 29 बॉल में 56 रन बना डाले। रॉय की पारी में 5 छक्के शामिल रहे। कोलकाता ने अपना पहला विकेट 83 के स्कोर पर गंवाया। KKR के लिए यहां कप्तान नीतीश राणा ने तूफानी पारी खेली और सिर्फ 21 बॉल में 48 रन बना दिए, जिसमें उन्होंने 4 सिक्स भी जमाए। आखिर में रिंकू सिंह और डेविड वीज के योगदान से टीम 20 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर 200 के स्कोर तक पहुंच पाई। RCB अपने घरेलू मैदान पर बड़े स्कोर का पीछा कर रही थी। एक बार फिर कप्तान virat kohli ने यहां 50 जमाई, लेकिन इस बार फाफ डु प्लेसिस और ग्लेन मैक्सवेल फेल हो गए। इसी का खामियाजा टीम को भुगतना पड़ा। उनके बाद महिपाल लोमरोर ने कुछ कोशिश की, लेकिन मिडिल ऑर्डर फेल साबित हुआ और दिनेश कार्तिक की बुरी फॉर्म बार-बार टीम पर भारी पड़ रही है। RCB ने 20 ओवर में कुल एक सौ उनासी रन बनाए और 21 रन से मैच गंवा दिया। इस जीत के साथ पॉइंट्स टेबल में कोलकाता की टीम 7वें नंबर पर पहुंच गई, जबकि RCB 5वें नंबर पर है। अब टूर्नामेंट ऐसे मोड़ पर पहुंच गया है जहां टीमों को एक-एक हार काफी भारी पड़ सकती है। ipl 2023 से जुड़ी ऐसी ही खबरें हम आपके लिए लाएंगे। आप आज तक एआई के साथ बने रहिए।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए sports Tak ऐप।